तो hello friends, welcome back to my channel. Friend, आज के इस वीडियो सीरीज में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इंजीनियरिंग Chemistry के पूरे पेपर को एनालिसिस को करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है कि आज इंजीनियरिंग Chemistry का पेपर था और जितने भी क्वेश्चन मैंने गेस किए थे, जितने भी मैंने PDF के टर्म में क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जो मैंने प्रोवाइड किया था, उन क्वेश्चंस में से अगर आपने उन PDF को सही तरीके से पढ़ा होगा और कम से कम अगर आप उतने क्वेश्चंस को अगर कर लेते हैं हर यूनिट से, तो कहीं ना कहीं आप इजीली पास हो सकते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका हूबहू आपका PDF से मैच है, जिसमें आपका कह रहा है कि what is the principle of EDTA method, यानी आपको EDTA method के बारे में इसमें लिखना था and explain the estimation of total hardness of water by the complexometric method. और साथ ही साथ जो कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक मेथड था उनके द्वारा आपको हार्डनेस को डिटरमाइन करना था, बताना था। और सेकंड क्वेश्चन जो कि मैंने बताया था कि न्यूमेरिकल क्वेश्चन है या फिर पार्ट्स, पार्ट्स पर मिलियन का है या फिर मिलीग्राम पर लीटर का है, आपका बस ये थोड़ा सा आपको घुमाने के लिए दिया गया है यहाँ पे यूनिट का कन्वर्जन, तो उसके लिए आपको बेसिकली घबराने की ज़रूरत नहीं थी। जैसा आपका प्रोसीजर बताया गया था अगर आपने वैसा किया होगा तो आप इजीली अच्छा नंबर ले सकते हैं। यानी पेपर का एनालिसिस ऐसा है कि अगर आपने उन क्वेश्चंस को भी अगर बेहतर तरीके से कर लिया होगा तो कहीं ना कहीं आप पास हो सकते हैं। क्लियर? तो ये क्वेश्चन मेनली आपको दिख सकता है, ये आपका सात नंबर का क्वेश्चन था, तो मान लीजिए इसमें से सात नहीं आया, पाँच ही आया, और इसको अगर आपने न्यूमेरिकल को सॉल्व किया, इसमें मान लीजिए कि आपको पाँच ही मिला, तो कितना हुआ टोटल दस नंबर यहाँ से आपको हो गए। क्लियर? उसके बाद फ्रेंड आपका जो अगला है वो भी आपका PDF से ही मैचिंग है, जिसमें कॉस्टिक एम्ब्रिटलमेंट बताया गया था क्वेश्चन के तौर पे। तो अगर आपने उसका आंसर निकाल के उसको याद किया होगा, उसको अगर देखा होगा, तो आप इजीली इसको कर सकते हैं। लेवल एवरेज लेवल था पेपर का, बहुत हार्ड लेवल नहीं था। अगर आपने अच्छी तरीके से पढ़ा होगा और कम से कम उतना आपने किया होगा जितना मैंने बताया था, तो आप इजीली कर सकते हैं। उसके बाद है कि how is the potable water disinfected by ozonation. तो ये हो सकता है कि ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा सा नया लगे, लेकिन जो जो क्वेश्चन मेनली आपका जो था, जो जो आता है उस क्वेश्चन को आप अगर बनाते तो आप सात नंबर ले सकते थे। उसके बाद आपका है कि, uh, write a note of lubricant with the special reference to their classification and method of action with the example and the use. तो यानी आपको लुब्रिकेंट के जितने भी क्लासिफिकेशन है उनको लिख देना था और उनके सिग्निफिकेंस, उनके एग्जाम्पल को आपको लिखना था। क्लियर? उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है कि what are the difference between, uh, free radical and ionic polymerization, यानी पॉलीमराइजेशन को भी मैंने बताया था। और साथ ही साथ शॉर्ट नोट में अगर मैं बात करूं, शॉर्ट नोट की नहीं नोट्स में ही, तो उसमें मैंने नायलॉन सिक्स को बताया था, अ, जो कि आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप यहाँ से भी आप अच्छा स्कोर नंबर का गेन कर सकते थे। उसके बाद आपका फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है galvanic, uh, series and, uh, electrochemical series और साथ ही साथ thermosetting polymer and thermoplastic polymer. तो ये भी आपका पॉलीमर पार्ट से था, तो अगर आपने उन चीज़ों को कर लिया होगा तो आप बेहतर कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा सेटिस्फेक्शन लग रहा है कि हाँ PDF में जो था वो थोड़ा सा अच्छा, तो आप अपने रिव्यू को कमेंट के जरिए ज़रूर दीजिएगा। उसके बाद आपका है व्हाट इज स्पेक्ट्रोस्कोपी और describe the principle and instrumentation process of, uh, Vibrational and rotational spectroscopic, और उसके बाद आपका explain about the Lambert and Beer's law. तो ये आपका दो लॉ थे। उसके बाद आपको डिस्क्राइब करना था जियोलाइट प्रोसेस के बारे में और आयन एक्सचेंज प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ से आपका 14 नंबर का नंबर यहाँ पे आपका है, पहले आपने 10 नंबर ले लिया है तो नंबर आप यहीं पे जोड़ सकते हैं। अगर आपने कुछ भी नहीं लिखा होगा कम से कम इतना को, तो ये आपका 4 हो गया, ये आपका 2 हो गया, यानी 24 आपने नंबर गेन कर लिया, पास आप हो चुके हैं। क्लियर? अगर इसके बावजूद भी अगर थोड़ा सा पेपर फंसता है तो इसमें तो अगर आपने अच्छी तरीके से रिप्रेजेंटेट किया होगा तो कॉपी पेपर आपका फंसना नहीं चाहिए। क्लियर? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप अच्छा स्कोर करके आएंगे। उसके बाद आपका शॉर्ट नोट लिखना है किसी भी दो पे, आप जिस पे आपको बेहतर लगता होगा वो आप कर सकते हैं। तो ओवरऑल प्रोसेस ये है कि मैंने जितना बताया था उसमें से लगभग मान के चलिए कि 50% से ऊपर के नंबर आपके पूछे गए हैं। तो ये थोड़ा सा बिग एडवांटेज बन जाता है हमारे इस चैनल पे अगर आप बने रहे होंगे शुरू से ही, या फिर अगर अभी आपने देखना शुरू किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और जो भी नोट्स मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो भी चीज़ें मैं आपको दे रहा हूँ, तो उनको आप एक्सेस करने की पूरी कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कब क्या बात, कौन सा बात अच्छा लग जाए और साथ ही साथ कौन क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में मिल जाए, ये कहना बहुत मुश्किल है। क्लियर? तो फ्रेंड मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.